कश्मीर चल रहा है कश्मीर के मसले का एक ही हल अल जिहाद आस्ट माइग्रेशन है शुरू हो चुरू हो चुरू है 24 घंटे तो बैठ है शाहद डोवल का फाइनल प्लाइग अरेंद्र मोदी सरकार आतांकवाज के विरूद में जीरो टॉलरंस की नीटी बना कर आगे बढ़ रही है अब हिंदू नहीं आतंकी छोड़ेंगे कश्मीर मैंने एद किया मैं कश्मीर छोड़के नहीं जाओगा कश्मीरी पंडित होके मैं कश्मीर नहीं छोड़ूँगा आतंकियों के अड़े पर सेना का बुल्डोजर ग्रेमंत्री अमिशा और रास्टी सुरक्षा सलाकार अजीड दोवल ने कश्मीर में सक्री आतंकियों के खिलाफ कारवाई के लिए प्लान तयार किया है और खुफिय अजंसियों और सुरक्षा बलों को कारवाई करने के लिए बड़ी जिम्मेदारी सोपी है आईसाई की गरती बुक्तेगाफ पाकिस्तान शाह और डोवल की कश्मीर पैक्स देशित में अब बात करते हैं कश्मीर में आतंक के खिलाफ ग्रे मंत्री अमित शाह के नए मिशन की जिसके लिए आज दिल्ली में एक हाई लेबल मीटिंग हुई इस मीटिंग में अजीत डोवल के अलावा सेना प्रमुक, खुफिया एजन्सियों के प्रमुक, पैरा मिलिटरी और जम्मु कश्मीर पुलिस के डीजी भी मौचूद थे सुत्रों के मुताबिक इस मीटिंग में कश्मीर में टार्गेट के लिंग करने वाले आतंकियों के खलाफ फाइनल एक्शन प्लैन तयार किया गया है सुत्रों के मुताबिक बैठक के दौरान सुरक्षा एजिंसियों से कहा गया है कि आतंकियों से जुड़े खुफिया इंपुट को और भी मजबूत किया जाए ताकि जो हमले किये जा रहे हैं उनके बारे में पहले से जानकारे मिल सके वहीं आतंकियों के खिलाफ एक्षिन और तेज किया जाए केंदर सरकार अमरनाथ यात्रा और कश्मीर में सुरक्षा मजबूत करने के लिए अर्द सैनिक बलों की तैनाती और बढ़ाएगी यही नहीं जमो कश्मीर पुलिस को प्रवासी मजदूरों और नॉन लोकल्स की सुरक्षा को मजबूत करने की जिम्मेदारी दी गई है साथी साथ सीमा पार से ड्रोन के जरिये हत्यार भेजने की जो साजिश की जाती है उस पर निग्रानी तेज की जाएगी कश्मीर में सिर्फ एक महिने के अंदर आठ टार्गेट किलिंग हुई है एलोसी पार, इसलाम अबाद और मुजफ़राबाद में बैठ कर कश्मीर में दहशत फलानी की नई प्लानिंग तयार की है सीमा पार, नए लॉंचिंग पैट्स की भी खबर है और ये सारे संकेत बता रहे हैं पाकिस्तान की खुफिया एजंसी आयसाई कश्मीर में फिर से खुनी खेल खेला चाहती है जिसके शुरुवात की जा चुपी है लेकिन इस बार पाकिस्तान की खुफिया एजंसी और पाकिस्तान परस्त आतंक वादियों को उनकी ये भूल बहुत भारी पढ़ने वाली है क्योंकि कश्मीर में टारगेट किलिंग पर पलाटवार की कमाई, एक बार फिर से ग्रह मंतरीय मिश्चाह और एनसे अजी डोवल ने समाल लिये कश्मीर में हिंद्वों और सरकारी कर्मचारियों की हत्या के बाद दिल्ली में एक हाई लेवल मीटिंग हुई ग्रह मंत्री अमिशाह की अध्यक्षता में हुई ये मीटिंग कितनी महत्वपूर थी इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि इसमें शामिल होने के लिए जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिनहा भी दिल्ली पहुँचे मीटिंग में ग्रह मंत्री के एक तरफ उपराज्यपाल मनोज सिनहा और दूसरी तरफ एनसे अजिट डोवल बैठे थे मीटिंग में आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे, रोचीफ सामन बोयर, डीजी सी आर्पियर, डीजी बीएसेट और आईवी चीफ के लावा सभी बढ़ी एजेंसियों के अधिकारी मौजूद रहे ग्री मंतरी अमिशा और एनसे डोवल ने 24 घंटे में दो बार मुलाकात की है और टारगेटट किलिंग करने वाले आतंकियों के खिलाफ फाइनल प्लान तैयार किया है ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से आटकल 370 हटाने के दोरान खुफी अजेंसियों अर्थ सैनिक बलो जम्मू कश्मीर पुलिस और सेना को अलग-अलग जिम्मेदारी दी गई थी ठीक वैसे ही टारगेटट किलिंग करने वालों के खिलाफ इन सभी अजेंसियों को जिम्मे प्लान में सबसे उपर घाटी में कश्मीरी पंडितों और हिंदों की सुरक्षा है इसके अलावा अमंडा थ्यात्रा में सुरक्षा का फुल प्रूफ प्लान भी बनाया गया है कश्मीर में जारी टारगेट किलिंग के खिलाफ कला एक्षन लेने की तयारी की गई है इसके अलावा सीमा पार से हत्यारों की सप्लाई पर भी रोक लगाने का प्लान तयार किया गया है वहीं टेरर पंडिंग पर भी नके कसने की तयारी की गई है जिस वक्त कश्मीर में टारगेट किलिंग की वज़े से हिंदों में डर है उस वक्त गिल्ली में हो रही इस मीटिंग पर सब की नजल गाटी में आतंकियों पर एक्शन तो लगातार जा रही है लेकिन वहाँ पर रहने वाले हिंदों खास कर कश्मीरी पंडितों की सुरक्षा काफी एहम मुद्दा है सूत्रों के मुताबिक ये जिम्मदारी जम्मु कश्मीर पुलिस को सौपी जा रही है अपने अपने इराकों में तैनात एसेचों पर इस बात की जिम्मदारी होगी कि वो अपने ख्षेत्र में रहने वाले कश्मीरी पंडितों और नॉन लोकल्स की सुरक्षा की पर्याप्त नवस्था करें सेना प्रमुक जनरल मनोच पांडे भीस मीटिंग में मौदूद रहे घाटी में ऑपरेशन आल आउट चला रही सेना और पैरा मिलेटरी फोर्सेस को भी बड़ा रोल सौप अगया है पिछले दिनों जम्मु कश्मीर में ड्रोन से हतियार सप्लाई की अगरिया हुए है ऐसे में सीमा से घुसपैट रोखने की जिम्मदारी भी सेना और बियसेफ के पास है वहीं रो और आईबी सीमा पार और घाटी में आतंकियों के निटवर्क ये जाल की सूचना है सुरक्षा एजेंसियों तक पहुँचाईं जिससे आतंकियों के हमले से पहले ही सुरक्षा बल अपने एक्षन से आतंक का काम तवाम करते हैं चाहे कश्मीर हो या नौर्थीस हो या देश का कोई भी इससा हो बहुत लाजमी है for any successful operation की जो हमारी सुरक्षा एजेंसिस हैं और जो खुफी एजेंसिस हैं मिल जूलकर अच्छे तालमेल के बाताविक काम करें और ये बड़े पेमाने पर अच्छा तालमेल जो है आज काइम है किश्मीर में और नौर्थीस में इस मीटिंग में अमर्ना थ्यात्रा की सुरक्षा को लेकर भी गंभीर चर्चा हुई है क्योंकि इस पर भी आतंकी हमले की आशंका जाहिर की जा चुकी है फिलहाल टारगेट किलिंग को हतियार बना कर आतंकीओं ने एक बार फिर से कश्मीर में 1990 जची दहशत पलाने की प्लानिंग बनाई है लेकिन शाह और डोवल की प्लानिंग आतंकीओं और उनकी आखाओं पर भारी पढ़ना दिया बनी शुक्ला जीवी दिया दिल में चलिए बाब को समझाते हैं आफिरकार राश्ट्री सुरक्षा सलाकार अजीत डोवल के एक्शन से कश्मीर के आतंकियों में खलबली क्यों मच जाती है सबसे खास बात है कि अजीत डोवल ने पाकिस्तान में काफी काम किया है इसलिए पाकिस्तान प्रायोजित आतंक की उनके अंदर भरपूर समझ है इसके साथ साथ आर्टिकल 370 हटाते वक्त डोवल ने सीमा पार से संभावित साजिशों का काउंटर प्लैन पहले ही तयार कर लिया था यहिनाई टेरर फंडिंग के खिलाफ NIA का इस्तमाल करके उन्होंने कश्मीर में आतंकियों अलगावादियों की कमर तोड़ कर रख दी आतंकियों और अलगावादियों को देश के अलग-अलग जेलों में बंद करने का एक्शन भी काफी कारगर साबित हुआ था इसके साथ 370 हटाने के बाद डोवल ने कश्मीर में घेरा डाला डेरा डाला जिससे सुरक्षा बलों का हौसला और कश्मीर की आवाम का विश्वास बढ़ा